नमस्कार दोस्तों तो Israel के साथ जो युद्ध हो रहा है उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स बहुत सारे सेक्टर्स के लिए अब खड़ी हो गई है। तो उन सेक्टर्स के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कल के दिन जब मार्केट खुलेगी तो इन सब सेक्टर्स में बाहरी गिरावट हो सकती है। आप सोच के रखिएगा, बहुत सारे स्टॉक ऐसे हैं जो गिरेंगे, क्योंकि सबसे पहली बात जो है ऑयल प्राइसेस में बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है और ऑयल प्राइसेस पर डिपेंडेंट एक दो इंडस्ट्री हमारे यहाँ है जो कि पूरी की पूरी है, और बहुत सारी इंडस्ट्री ऐसी हैं जिनका बिजनेस बहुत ज़्यादा Israel में है, तो उनके प्राइसेस, कोयल के प्राइसेस बढ़ेंगे, ऑयल के प्राइसेस बढ़ेंगे। ये सारी चीज़ें अगर होती हैं और मिडल ईस्ट इन्वॉल्व हो जाता है पूरे का पूरा, तो और भी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगे। देखिए मिडल ईस्ट में अभी भी वैसे भी मैं बता के चल रहा हूँ कि मिडल ईस्ट की मार्केट्स गिरनी शुरू हो गई है, क्योंकि हमास है वहाँ पे, आपका हिजबुल्लाह है, वहाँ बहुत सारे फैक्शंस हैं और बहुत सारे ईरान हैं, बहुत सारे फैक्शंस हैं जो आपस में लड़ने के लिए तैयार बैठे हैं और ये लड़ाई बढ़ सकती है बहुत ज़्यादा। तो इन सब के खतरे के रहते गोल्ड गोल्ड वगैरह में लोग पैसा लगाना शुरू करेंगे। अब ये याद रखिएगा, पैसा खींचेगा गोल्ड में लगेगा, गोल्ड ऊपर जाएगा। तो IT stocks, oil stocks, paint stocks और एनर्जी स्टॉक्स, इनमें ध्यान रखा। IT stocks में इन्फोसिस, टीसीएस, आपका विप्रो, आपका एचसीएल टेक, जितनी बड़ी कंपनीज हैं जिनका एक्सपोजर है, इन सबका एक्सपोजर एक्चुअली टीसीएस का बहुत एक्सपोजर है वहाँ पे, तो उनमें दिक्कत आएगी। अब ऑयल और पेंट स्टॉक्स का क्या रिलेशन है, ऑयल ऊपर जाता है तो पेंट स्टॉक्स को प्रॉब्लम क्रिएट होती है। पेंट स्टॉक्स में आपके बर्जर आ जाते हैं, आपके ऐसे एयरलाइन स्टॉक्स में भी दिक्कत आएगी आपको धीरे धीरे। इंडिगो को भी ऑयल चाहिएगा, आप याद रखिएगा, और इंडिगो को ऑयल चाहिएगा तो इंडिगो की फ्लाइट्स होंगी Israel के लिए, वो भी कैंसिल होंगी। तो धीरे धीरे इन सब में प्रॉब्लम क्रिएट्स होंगी। आपको एनर्जी में कोयल के प्राइसेस और इन सब के प्राइसेस की वजह से एनर्जी में दिक्कत आएगी, बीपीसीएल में दिक्कत आएगी। तो नजर बनाए रखिएगा इन स्टॉक्स।